जहिन वंदमातरम दोस्तों आज तक इंडियान आम्ड फोर्सेस में विमन का रेक्रूट्मेंट कोई भी स्पेशल फोर्सेस में नहीं होता था चाहे वो गडूर हो पैरा हो या फिर मार्कोस हो लेकिन भारत की तिहास में पहली बार इंडियान नीवी ने मार्कोस कमांडो की में गर्ल्स के लिए दर्वाजा खोल दिया है अब इंडियान नेवी के फिमिल परसनल्स भी मार्कोस कमांडो बन सकते हैं मार्कोस कमांडो सिर्भ भारत की नहीं पूरी दुनिया का सबसे खतरनाक स्पेशल फोर्स यूनिट है यूएस नेवी सील जिसका लोहा मांता है न वो है मार्कोस कमांडो तब फियू द फियरलेस बहुत इस संख्या में कम होगा लेकिन आकास हो जमीन हो या फिर पानी के अंदर हो किसी भी सीचुएसल में किसी भी तरह के आपरिशन्स को अंजाम देने के लिए कमांडोस हाईले ट्रेंड होते हैं इन्हें दाड़ी वाले फॉज और मगरमच के नाम से जाना जाता है मार्कोस कमांडो के लिए कोई भी डिरेक्ट रिकूटमेंट नहीं होता है इंडिया नेवी से ही लोग मार्कोस जोयन कर सकते हैं लेकिन एक हजार लोगों में से सिर्फ एक मार्कोस कमांडो बन पाता है मार्कोस कमांडो की ट्रे जो ट्रेनिंग को कम्प्रीट करेगा वही मार्को बन पायेगा अब देखना यह है कि कौन सी ऐसी महिला टीम बनेंगी जो बनेंगी भारत के पहली महिला मार्को कमांडो महिलाओ के बारे मैं बात हो रहा है मैं आपको एक पोईटरी जुनाता हूं सिंगासन हिल उठे राजबंशों ने भ्रपुटी तानी थी बूढे भारत में आई फिर से नहीं जवानी थी पूमी हुई आजादी की कीमत सबने पहचानी थी और दूर फिरंगी को करने की सबने मन में ठानी थी चमक उठी सन 57 में वो तलवारे पुरानी थी बुंदेले हर पुलो के मूу हमने सुनी कहानी थी खूब लड़ीं वो मरदानी वो तो जासी वाले रानी थी भारत की स्ववित्र मिटी ने ऐसे ऐसे विरंगनाओं का जन्म दिया है जिनके वीरता और पाराक्रम की कहानी सायद आज हम भूल चुके हैं लेकिन इस भारत के विरंगनाओं बार बार हमको यह याद दिलाया है कि इस देश के मिट्टी के लिए कुछ ऐसे भी विरांगना इस देश में है जो सर जुकान नहीं सर काटना पसंद करेंगी जहिंद जै भारत इनकलाब जिन्दाबाद भारत मतगी जै